नवे राष्ट्र मंडल संसिद्य संग भारत शेत्र, CPA, इंडिया रिजन के नाइंत्वे इस संभेलन के समापन समहारों में, हमारे बीच में भारत के उपराश्पती माननिय जगदीब धनकर साथ, राजस्तान के महामें राज्यपाल महोदे, स्री कलराज जी मिश्व साथ, CPA की कारे-कारे समीती के चेर परसन श्री हियान लिडेल ग्रेंदन जी, राजस्तान विधान सभा के अध्यक्ष श्री पी जोशी साथ, उत्तर प्रदेश विधान सभा के अध्यक्ष माननिय स्रतीश महाना जी, CPA राजस्तान जोन के सेकेटरी, सैयम लोडा जी, सेकेटरी जन्रल, पीटा सिन अधिकारी गन, राज्य सरकार के मंति गन, माननिय सांसद गन, विधायक गन, डिप्टी स्पीकर गन, गनमानिय अथिती भाई और भाईनों। मैं सर्पतम माननिय उप्राश्पती जी का धन्यवाद देता हूं, आभार विक करता हूं, कि उन्होंने इस सम्मेलन के समापन समारों में आने में स्विक्रती दी। उनका व्यस्त कारेकम था, लेकिन उनकी संसदिये, लोकतंत पे अति विश्वास और जिन्होंने राजस्तान की राजविधान सवा से लेकर, लोकसवा में, लोकसवा में भी संसदिये, मंती के रूप में, हमेशा उनका लोकतंत के प्रतियती विश्वास है। हमारे बीच में महामईम राजविपाल मोहदे हैं, जिनका पूरा सामाजिक राजनिती जिवन मानो केंदित रहा है। जो सभी विधान मंडलों के, और सभी विधान परिशत, विधान सवा, लोकसवा, राज्यसवा, सभी सद्नों के सदश रहें, और जिनका एक लंबा गाजनिती अनभो है, उनका भी मारदर्शन हमें मिलेगा। हमें बहुत कुशी है कि दो दिन के इस सम्मेलन के समापन के और हम बढ़ रहे हैं। दो दिन के इस सम्मेलन में हमारे पीटा सीन अधिकारी गण, विधान सवा, विधान परिशत के सभी माननी पीटा सीन अधिकारी गण, उपसवापती और राज्य सवा, लोक्सवा के मान्य सांसद्गन ने अपनी विचारों को वेक्त किया। सभी विधान मन किंडल के पदाधिकारियों ने अपनी अपनी विधान सवा की अच्छी प्रमप्राएं, परपाटियां, नए नवाचार के अनभुव साजे किये। हमारे मान्य सांसद्गनों ने अपने अनभुव के आधार पर हम किस तरीके से लोक्तांतिक संस्ताओं को सरशक्त बना सकते हैं, जवाब दे ही बना सकते हैं, प्रशाशन में पार्दुश्चिता ला सकते हैं, जवाब दे ही ला सकते हैं, उसके लिए भी विचार रखें। CPA भारज जोन जो हमेशा समय समय पर लोगतांति वैस्ताओं के अंदर परस्पर अपने अपने अन्भव विचार नौचार और उसके साथ साथ एक राज्य से दूसे राज्यों के बीच में संस्दिय परंप्राओं का आदान प्रदान विचारों का आदान प्रदान और किस तरीके से इन विधान मंदलों को हम जनता से सीधा समवाच से जोड़ें इन विधान मंदलों की जनता से सक्रि भागेदारियों इन विधान मंदलों के बारे में संपूर्ण देश की जनता नोजवानों को जानकारी हो इसके लिए CPA लगातार कारिकम करता रहता है CPA के विधान में भी राज्यों के अलावा अंतराश्टी इस्तरपल भी एक दूसरे देशों के संसिदिय प्रमप्राओं बेस्ट प्रेक्टिसेज उनकी प्रमप्राओं को साज़ा करने का भी कारिकम होता है उसके साथ साथ CPA के समय समय पर सभी CPA देशों के सदस्टिकन जिसमें विशेष रूप से CPA के अंदर राज्यों के विधान मंडल के पीटा सिन अधिकारी गन भी होते हैं वो भी अंतराश्टी इस्तर पर वहां के सम्मेलनों में अपने विचारों को वेक्ट करते हैं और किस तरीके से हम इस संस्ता के उद्देशों को लेकर लोगतंत को और सशक कर सकें इसके लिए समय समय पर चर्चा समाज चलती है इस दो दिन के अधिवेशन के अंदर डिजिडल के माध्यम से सूशाशन इस्तापित करना और डिजिडल के माध्यम से इन संस्ताओं को जवाब देई बनाना उस पर कही मान्य विधान मंडल के सदश्यों ने महत्पुन विचार वेक्त किये मुझे पता है कि उनका एक लंबा अन्भव अपने राजनिती जीवन में राह है और उनके अन्भव का लाब उस राज्य की विधान परिशद विधान सभा को तो मिली रहा है लेकिन उनका अन्भव देश की संसिदिय लोक्तंत को भी मिल रहा है और इसी लिए इन विचारों के आधान प्रदानों से नवाचारों से बेस्ट प्रेक्टिस से चर्चा समवास से ही हमने इस 75 वर्ष की लोक्तंत की यात्रा में देश में सामाजिक आर्थिक बदलाव भी किया है और देश को लोक्तंतिक देश के रूप में एक विश्व के मारदशन भूमिकार के रूप में भी स्तापित किया है और इसलिए बदलती परिस्तियों में जब टेक्नोलोजी का जमाना है और इस टेक्नोलोजी का उप्योग कैसे हो और इसलिए भारत की अधिक्तम विधानसवा अभी पेपर लेश विधानसवा हो चुकी है और अधिक्तम विधानसवाओं में अपने कारेकरम में उन्होंने सूचना प्रोध्योगी का उप्योग बढ़ाने का महत्पुन काम किया है लेकिन इस चर्चा समवाद के बाद हमारे विधान मंडल इस डिजिटल माध्यम से जनता की पहुंच तक पहुंचने के निर्णाएक कारगर साबित होंगे आने वाले समय में हमारी योजना है कि राज्य के विधान सबाओं के अंदर जो भी कारवाई होती है जो भी महत्पुन मुद्दों पर डिवेट चर्चा होती है मान्य विधायगन अपने पने शित्त की समश्याओं अभाओं कटनायों को विधान सबाओं में उठाते हैं प्रश्ण काहल और अन्य उस विधान सबाओं के नियम प्रक्रियाओं के तर्थ जो सवाल उठाते हैं जो कानून बनाने का काम होता है, उसकी पहुंच जनता तक पहुंचाएं, मुझे आज भी मैं कह सकता हूं, जो कानून चाहे राज्य में बनते हों, चाहे कानून केंदी विधान मंडलों में बनते हों, उस कानून बनने के बाद बर्सों तक, आम जनता को जानकारी नहीं होती कि हम जनता के कानून, जनता के लिए कानून बनाते हैं, जनता के कल्यान के लिए कानून बनाते हैं, जनता को अधिकार देने के लिए कानून बनाते हैं, और एक पार्दस्चिता शाषन व्यस्ता लाने के लिए कानून बनाते हैं, लेकिन जिनके लिए एक कानून बनाते हैं, उनकी सारी डिवेट चर्चा होने के बाद भी जो उस कानून से प्रभावित है उनको भी कानून की जानकरी नहीं होती और कई बार तो कानून बनने के बाद सालों तक रूल्स न बनना ये हमारे लिए बहुत चिंता का विशे है और इसलिए हमने लोग सभा में पैसला किया है और राजविधान सभाओं से मेरा आगर है कि जो कानून पारित लोग सभा या राजविधान सभा में हुएं वो कानून पारित होने के बाद उसके रूल्स तैस सहमा में बने और उन rules को बनने के बाद वो सदमों के अंदर टेबल हो ताकि कानून और rules की सारी जानकारी आम जनता को मिल सके और ये माद्यमों का digital के कारण और इसलिए हमारी संस्ता जितनी digital का प्रियोक करेगी सूचना प्रोध्योगी का प्रियोक करेगी हम उतना ही जंता की पहुंच तक नस्दीक पहुंच जाएंगे और इस भारत के अंदर मैं कह सकता हूं मान्य प्रधान मंती जी ने इस डिजिटल के माध्यम से गाउं तक एक क्रांच तिलाने का काम किया आज देश के अधिक्तम गाउं में फाइबर कैमिल पहुंच चुकी है गाउं धनी में बेठा आम आदमी देश प्रदेश विश्व की घटनाओं की जानकारी रख सकता है हमारी पहुंच उस अंतिम वेच्ति तक पहुंच नहीं है और इसलिए जब हमारी विधान सवाय डिविचल का उप्योग करने लगेगी हमारे चुनुवे माननी विधायगन जो बुद्ध्य उन्होंने उठाएं जो सवाल उठेवाएं उनकी पहुंच जंता जब कहुंचने लगेगी तो शासन में प्राइदस्टिता जवाब दे आईगे और इसलिए इस डिजिटल के कारण इस डिविटी के कारण एक पारदस्टि शासन और पारदस्टिता आर्थिक सुच्चिता लाने का काम भी भारत में हुआ है आज हम इस करप्शन की बात करते हैं उस करप्शन के रोकने में भी टेक्नोलोजी का महत्पुन उप्योग हुआ है जहां जहां टेक्नोलोजी का उप्योग हुआ वहां करप्शन कम होता चला गया और इसलिए आम आदमी तक सरल सुलब तरीके से पहुशने में तकनीकी का महत्पूर्ण उप्योग है और इस भारत में हम सब ये देख रहे हैं ये परिवतन का युग है हम उन विक्सित देशों से भी आगे की और बढ़ रहे हैं जहां हम से पहले टेक्नोलोजी आई है लेकिन मेरा विश्वास है आने वाले समय में हम इस सूचना प्रोध्योगी तकनीकी का उप्योग सकारत्मक दिशा के अंदर विधान मंडलों विधान सवाय और केंद्र विध बाद हुआ है जो दो दिन तक आपके विचार विश्वास हैं उन विचार विश्वास के निन्ड़ों को लेकर हम आने वाले समय के अंदर इस एक वर्ष के अंदर हम जब उन विधान मंडलों में इन सारी कि डिजिटल तकनीकी का उप्योग करेंगे उसके बाद हर साल समिक करेंगे कि हमने जो लक्ष ते किये गए थे उन लक्ष तक हम पहुंचे नहीं पहुंचे कि दूसरा विशे जो महत्पुन है कि कि जन प्रतिद्यों के माध्यम से सम्रत राष्ट बनाना कि निश्चित्रूप से जब सविधान बनाता सविधान निर्माताओं ने दुनिया के अंदर एक ऐसा सविधान बनाया जो आज मारदशक की भूमीम का है केवल 140 करूड जनता के लिए नहीं आज विश्व में जहां कहीं भी सविधान बनता है तो सविधान के अंदर जब चर्चा समवाद उस देश में होती है तो भारत के सविधान की चर्चा समवाद की जरू चर्चा होती है हम आजादी के बाद हमने भी कई देशों से महत्पुन सुजाव लिए लेकिन आज दुनिया के लोगतान्ति देश भारत के सविधान के आदार पर जिसमें वेक्ति के अधिकार से लेकर समानता के अधिकार से लेकर न्याय के अधिकार से लेकर मतदान के अधिकार से लेकर एक ऐसी लोगतान्ती वैस्ता भारत में खड़ी किये जहां जन्ता का शाशन और जन्ता के दौरा शाशिश शाशन है जहां पर पार्दसिता चुनाओं में हैं जहां सत्ता का अस्तान्तन सहर रूप से हो सकता है यह हमारे डेमोकेसी की तागत है लेकिन डेमोकेसी के अंदर जो हमारे विधान मंडल है जो किंदी विधान मंडल है उस 75 वर्ष की यात्रा के अंदर कई ने कई हमारे सदनों की गरिमा गिर्ती गरिमा हमारे लिए चिंता का विशे और इस गिर्ती गरिमा को इसकी मर्यादा को इसकी गरिमा को बनाने का काम कौन करेगा जो सदन में बेठे जनपति दी उसकी जिम्मेदारी है जनता ने जिस मनोभाव से उनको चुनकर भेजा है उनकी जिम्मेदारी है कि वो सदनों के अंदर जनता की अपेक्षाय, आकानशाय, कटनाईयां उनके विचारों को सदन के प्रद्यम से सरकार तक पहुचाएं, हर विशे पर डिवेट करें, चर्चा करें, कानून बनाते समय सक्री भागिदारी हो, क्योंकि एक जनपतिती का संवाज सीधा जनता से रेता है, और जो कहते हैं न कि जमीन का फीट बेक अगर असली आएगा, तो जनपतिती से आएगा और इसलिए हमारे जनपतिती हर तरीके से सक्षम होना चीए, और इसलिए समय समय पर हम जनपतितियों के लगातार प्रशिशन के माध्यम से, उनकी कैपिसिटी बिल्डिंग का काम करते हैं, उनकी शमता निर्मान का काम करते हैं, जनपतितियों का संबेलन करते हैं, ताकि वो एक राजिसे दूसरे राजिकें जनपतियों के विचारों बेस्ट प्रैक्टिसे जो का अनभव कर सकें, और यह C.P.A. का संबेलन भी, इसी तरीके से जनपतितियों के समवाद और चर्चा के माध्यम से, हर जनपतितियों अप नए नवाचार करकर वहां के लोगों के सामाजिक आर्थिक जीवन में परिवर्टन करने के लिए किस तरीके बैचरिन काम कर सकता है इसके लिए समय से हैं पर यह सम्मेलन आयजित की जाते हैं और मेरा मानना है मेरा विश्वास है कि यह बहुत गंभीर चिंतन का विशे है कि भारत आज दुनिया में तेजी से बढ़ता हुआ भारत है आज आर्थिकों सामाजिकों दुनिया की कोई चुनोती हो उस सारी दुनिया की चुनोतियों का समाधान का रस्ता भारत निकाल रहा है और आने वाली भाष्ष की चुनोतियों की चिंता करने उसके समाधान का रास्ता भी भारत से निकल रहा है उस समय हमारी जिम्मेदारी बन जाती है कि हमारे जनप्रणिती जब सद्नों में चर्चा करे समवाद करे तो वर्तमान चुनोतियों पर भी चर्चा करे और भईश की पचीश साल की भईश की कार्योजना के माध्यम से हम कैसा भारत बनाना चाहते हैं उसकी चर्चा समवाद भी हमारे सद्नों में होना चीए लेकिन हमारे सद्नों के अंदर गतिरोद पेदा करना सद्नों को न चलना नियोचित तरीके से सत्नों का गतिरोद पेदा करना ये लोगतंत के लिए उचित नहीं है मैं हमेशा हर प्लेट पार्म पर ये बात करता हूं और मुझे आशा है एक दिन समय आएगा हम उस समय का इंतजार कर रहे हैं को देड नहीं जब सत्नों में गतिरोद नहोगा हर दिन हर शन भारत की जनता का एक एक रुपे का उपयोग चर्चा समवात के माधियम से होगा बैतर कानून बनाएगने के लिए होगा हर चुनोतियों का समाधान सदनों के माधियम से निकलेगा और हम जनता के एक अंतिम वेक्ति के जनता के कल्यान के लिए सामाजिक आर्थिक बदलाओ के लिए ये सदन आज भी महत्पुन है इन सदनों को और सार तक बनाने के लिए हम काम करेंगे और मेरा विश्वास है जितनी जन्पतियों में शमता निर्माण होगी जितनी उनकी सदों में सक्री भागिदारी होगी उतना ही जल्दी भारत समर्द और विक्सित राष्ट बनेगा और इसलिए प्रधान मंतिजी ने कहा है कि आजादी के सो साल जब हो तो दुनिया में विक रिमोकेसी के रूप में नेतुत कर रहे हैं आज भारत डाइवर्सिटी के तागत हमारे पास है आज हमारे पास नोजवानों की तागत हमारे पास है उनकी बहुत दिक्षमता नवाचार की तागत हमारी है भारत एक युवा देश है और इसलिए हम सब मिलकर इस देश को आजपाल महोदे का बहुत धन्यवाद देता हूं और विशेश रूप से राजस्तान विधान सभा के अध्यक्ष सीपी जोशी साब का जिनोंने इस संभिलन को आईजित किया और एक बहतिन आईजित किया और एक लंबी चर्चा संभाद यहां पर हुई मुझे आशा है जो द करम चलेते उन लक्षों की पहुंच कहां तक पहुंच पाए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद